नमस्ते, मैं आपका दोस्त Dr Saurabh Jindal, dermatologist. आज हम बात करेंगे cleansers के बारे में, फेस वॉशेस के बारे में, cleansers के बारे में, साबुन के बारे में कि आप फेस पे जब अपने चेहरे को धोना चाहते हैं तो किस चीज़ का ध्यान रखें। फेस cleansers की आज हम बात कर रहे हैं। अब फेस पे cleansers की क्यों ज़रूरत पड़ती है, बॉडी पे cleansers की क्यों ज़रूरत पड़ती है? अब हमारी जो स्किन है वो काफ़ी चीज़ें बनाती जा रही है। जैसे अंदर से तेल बनता है जिसको हम सीबम कहते हैं, वो आपकी स्किन पे है। डेड सेल जो है, मरे हुए सेल जो है वो ऊपर आ चुके हैं और ऊपर आने के बाद वो गिरते हैं तो डेड सेल भी इकट्ठे हो रहे होते हैं। आप धूल मिट्टी में जाते हो, पोल्यूशन में जाते हो, वो भी इकट्ठे हो रहे होते हैं। काफ़ी बैक्टीरिया भी इकट्ठे हो रहे होते हैं, पसीना इकट्ठा हो रहा होता है। तो आपकी परत पे जैसे आपने येलो एरिया देखा, ये येलो एरिया जो है ये स्किन का कवर है, ऊपरी भाग है, इसमें सारी चीज़ें इकट्ठी हो रही हैं। तो ऑब्वियसली जब पूरे दिन के बाद आप रात में आते हैं तो ऑब्वियसली एक आपकी अपेक्षा होती है कि स्किन को थोड़ी एक फ्रेश लुक दें और जो सुबह से जो आप मेहनत कर रहे हो, सीबम है और ऑयल है और स्वेट है, उसको हटाया जाए। तो इसकी हम आज में बात करेंगे कि ये ज़रूरी क्यों है और किस चीज़ का आप ध्यान रखें। अब एक क्लासिकल जो फेस क्लेंजर है जो आ, समाज में फैला हुआ है वो है स्क्रब्स। अब जो स्क्रब है कि हम स्क्रब ऊपर से अपनी लेयर को स्क्रब करके रगड़ के उस एरिया को हटाना चाहते हैं, टॉप लेयर को हटाना चाहते हैं। अब जो स्क्रब्स हैं वो हम बहुत हेल्दी तो नहीं मानते स्किन के लिए, और वो इस वजह से है क्योंकि स्क्रब ना काफ़ी बार आप काफ़ी एग्रेसिव हो जाते हो, जेंटल नहीं होते। जेंटल स्क्रब्स जो हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अगर आपने हार्श स्क्रब्स यूज़ कर लिए तो इनफैक्ट आपकी स्किन डैमेज हो जाएगी। इनफैक्ट आप सोचिए आप स्किन को रगड़ रहे हो, अगर पत्थर से रगड़ दिया तो क्या होगा? तो उस वजह से सेम वे अगर हार्श स्क्रब्स आपके हैं तो आपको दिक्कत हो जाती है। तो इनफैक्ट हम ये चाहते हैं कि जिनकी थोड़ी सी ऑयली स्किन हो, जिनको लगता है ज़्यादा धूल मिट्टी में जा रहे हैं, आउटडोर वर्क है जिसका ज़्यादा, वो हफ्ते में एक बार थोड़ी लाइट स्क्रब्स कर सकता है, बट उससे ज़्यादा हम नहीं चाहते कि आप ज़्यादा स्क्रब्स करें। और जिनकी ऑलरेडी ड्राई स्किन है वो तो बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि उनकी स्किन और फिर डैमेज हो सकती है। अब कौन से कौन से स्क्रब्स अवेलेबल हैं जो हम घर में भी कर सकते हैं, जिसको एक फ्रूट सीड्स हैं, जैसे पीच है, एप्रिकॉट है या एप्पल है, इसके स्क्रब्स हम क्रिएट कर सकते हैं। काफ़ी लोग ये जो हैं वॉलनट्स हैं या बादाम हैं, उसका थोड़ी सी गिरी डाल के उसको स्क्रेप करके उसका पाउडर करके वो भी इसमें स्क्रेप में यूज़ करते हैं। ओट्स हैं, वीट के ग्रेन बेस्ड स्क्रब्स भी होते हैं, ये भी यूज़ कर सकते हैं। अल्कोहल बेस्ड स्क्रब्स ना यूज़ करे जाएं, ये इंपॉर्टेंट है। और स्क्रब्स में हमेशा हम चाहते हैं कि जेंटल, जैसे मैंने कहा जेंटल होना बहुत ज़रूरी है। और ये स्क्रब जो हैं वो आपकी स्किन को हेल्दी रखते हैं, लेकिन प्रोवाइडेड वो सही तरीके से करे जाएं और ज़्यादा ना करे जाएं। तो ये स्क्रब्स हैं, ये हम ओकेजनल यूज़ कर सकते हैं। क्लेंजिंग क्रीम्स भी हैं, जो हम यूज़ कर सकते हैं। जो क्लेंजिंग क्रीम जो होती हैं वो या तो वैक्स से बनती है, मिनरल ऑयल से बनती है, पेट्रोलेटम से बनती है। काफ़ी क्लेंजिंग क्रीम्स अवेलेबल हैं मार्केट में। अब क्लेंजिंग क्रीम जो है उसमें थोड़ा सा मॉइस्चराइजर कंपोनेंट होता है। अब ये जो क्लेंजिंग क्रीम्स हैं जिनको थोड़ी सी ड्राई स्किन की तरफ है या थोड़ी सी नॉर्मल टू ड्राई है, वो क्लेंजिंग क्रीम से यूज़ कर सकते हैं। वो एक कॉटन बॉल में उसको लें और रब करके रोलिंग एक्शन से, सर्कुलर एक्शन से अपने स्किन को क्लीन कर लें। वो स्क्रब्स बिल्कुल ना करें। क्लेंजिंग मिल्क्स भी अवेलेबल हैं, लोशंस भी अवेलेबल हैं, ये वाटर बेस्ड होते हैं और ये जो वाटर बेस्ड होते हैं ये ऑब्वियसली और सेफर होते हैं। जो अगेन जिस जिसकी ड्राई टू नॉर्मल स्किन है वो ये इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं फेस को धोने के लिए, क्लीन करने के लिए। ये हम ज़्यादा फ्रीक्वेंटली यूज़ कर सकते हैं, दिन में दो बार हम इसको यूज़ कर सकते हैं, इससे ज़्यादा हम नहीं चाहते क्लेंजिंग मिल्क की यूज़ करें। अब टोनर्स हैं, ये भी यूज़ किए जाते हैं। अब टोनर जो है वो यूजली एक्ने प्रोन स्किन के लिए, मतलब जिनको ज़्यादा पिंपल्स होते हैं, जिनको टी जोन में ऑयल ज़्यादा निकलता है, वो टोनर यूजली यूज़ करते हैं। टोनर से हम मेकअप भी यूज़ कर निकाल सकते हैं, रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हैं क्लीन करने के लिए। तो ये जो टोनर्स हैं ये इजी टू यूज़ हैं, काफ़ी लोग घर में इसको यूज़ कर सकते हैं क्लेंजिंग रूटीन के लिए, और ये ऑयली स्किन के लिए बेसिकली इंपॉर्टेंट होते हैं। ये ड्राई स्किन वाले ना यूज़ करें तो बेटर होता है, सेंसिटिव स्किन वाले ना यूज़ करें तो बेटर होता है, क्योंकि वो फिर इरिटेशन हो जाती है उनके स्किन पे, इचिंग हो सकती है, इन्फ्लेमेशन, रेडनेस हो सकती है। तो टोनर्स का भी सिर्फ ऑयली स्किन के लिए हम बोलते हैं यूज़ करें। काफ़ी लोग इंडिया में फेस पैक्स यूज़ करते हैं। मुझे याद है जब मुझे पिंपल्स होते थे तो ऑयली स्किन होती थी, तो मुल्तानी मिट्टी तो सबसे फेवरेट है, उसमें थोड़ा सा रोज़ वाटर मिला के आप यूज़ कर सकते हैं। उससे क्या होता है कि थोड़ा सा ऑयल कम हो जाता है आपकी फेस के सुपरफिशियल पार्ट का, थोड़े क्लेंजिंग एक्शन भी आपको मिलती है। बट ये भी बहुत ज़्यादा नहीं है आपने यूज़ करना। अगर आपने रोज़ मुल्तानी मिट्टी का पैक करना यूज़ कर दिया तो आपकी स्किन काफ़ी ड्राई हो जाएगी। तो ऑयली स्किन थी लेकिन अभी ड्राई हो जाएगी, तो बॉडी क्या समझेगी कि भाई अभी तो स्किन ड्राई होगी, तो वो अंदर से और तेल बनाती है और ऑयल बनाती है कॉम्पेंसेट करने के लिए। तो बहुत ज़्यादा स्किन को ड्राई करना भी अच्छी बात नहीं है। एल्गे मा, मास्क भी आजकल काफ़ी, सी मड मास्क भी आ गए हैं काफ़ी, ये मार्केट में मिलते हैं। जो एल्गे होते हैं जो समुद्र में मिलते हैं उससे वो मास्क बनते हैं। या जो मिट्टी होती है जैसे ब्लैक सी है, ब्लैक सी के जो सॉल्ट्स हैं उसके जो कंपोनेंट्स हैं उसके भी मास्क आजकल मिलने लगे हैं। बट ये ठीक है, यूज़ कर सकते हैं, घर में यूज़ कर सकते हैं। हफ्ते में एक बार से ज़्यादा हम नहीं चाहेंगे ये आप यूज़ करें। और लेकिन अगर आपकी बहुत सेंसिटिव स्किन है तो आप उसके बारे में भी आपको केयरफुल होना पड़ेगा। आजकल चारकोल बेस्ड मास्क भी आ गए हैं, ये काफ़ी फैशन में है, ब्लैक दिखते हैं, चारकोल बेस्ड हैं। ये ऊपर के ऑयल और डर्ट और जो सिक्रीशंस आपकी स्वेट है उसको ऊपर से थोड़ा सा निकालते हैं और एक फ्रेश लुक देते हैं, ताकि कहीं पार्टी में जा रहे हैं तो ये पैक करके आप जा सकते हैं। तो ये क्लेंजिंग थोड़े टाइम के लिए तो आपको इसका बेनिफिट मिलेगा, बहुत लॉन्ग टर्म बेनिफिट नहीं होगा। वहीं कोई भी क्लेंजर्स हैं वो बहुत लॉन्ग टर्म बेनिफिट आपको नहीं दे सकते, क्योंकि वापस थोड़े घंटों में वही चीज़ें चीज़ वापस शुरू हो जाती हैं। तो इस वजह से टेम्प्रेरी बेसिस पे हम इसको ओके मानते हैं।
आजकल काफ़ी ब्राइटनिंग मास्क भी आ गए हैं जो जिसमें आर्बिटिन होता है या बेरीज है, नाइसिनामाइड है, लिकोराइस आजकल मिलता है। ये जेल बेस्ड मास्क हैं, मतलब बेसिकली पैकेट आते हैं, इसमें हम वो मास्क निकालते हैं, एक जेल शीट होती है जो हम फेस पे लगाते हैं और उसको हम हटा सकते हैं। ब्राइटनिंग मास्क होते हैं, विटामिन सी बेस्ड मास्क भी आजकल मार्केट में मिलने लगे हैं। तो ये जो फेस मास्क हैं ये भी टेम्प्रेरी बेसिस पे ब्राइटनिंग दे सकते हैं, बट जैसे हमने कहा ये बहुत लॉन्ग लास्टिंग रिजल्ट्स इसके नहीं हैं। थोड़े टाइम के लिए आपको थोड़ा सा फील गुड फैक्टर तो डेफिनेटली आ ही सकता है। फेस cleansers में एक सिंडेट बार्स हैं। अगर आपको जान के आश्चर्य होगा कि जितने भी साबुन हम यूज़ करते हैं उसका जो पीएच होता है वो स्किन को मैच वाला पीएच नहीं होता। स्किन का हमारा जो पीएच होता है, जो पीएच नाम की एक चीज़ हम कहते हैं, जो थोड़ा सा एसिडिक पीएच होता है, है ना, आपके जो स्किन का जो पीएच वैल्यू है वो 4.5 से 5.5 के हिसाब से होता है। और जो साबुन हम यूज़ करते हैं आम तौर पे उसका पीएच होता है 9 से 10, तो एल्कलाइन पीएच होता है, तो मैच नहीं करता, तो स्किन इरिटेट हो जाती है। तो काफ़ी लोग हमसे कहते हैं नहाने के लिए कौन सा साबुन यूज़ करा जाए, तो इसको हम सिंडेट बार्स बोलते हैं। तो सिंडेट बार जो होते हैं उसमें साबुन बहुत कम होता है और उसका जो पीएच होता है वो आपकी स्किन से मैच होता है। तो अगर आपने नहाना है, अगर आपने फेस वॉश भी करना है तो सिंडेट बार्स का इस्तेमाल करा जा सकता है। वो मार्केट में ईजिली अवेलेबल हैं, विदाउट प्रिस्क्रिप्शन भी अवेलेबल हैं। सो that ये अच्छी चीज़ें हैं, ये आपको हेल्प इनफैक्ट करेंगी। तो बेसिकली आपकी रिक्वायरमेंट क्या होनी चाहिए, अगर आपको क्लेंजर्स लेना है ड्राई स्किन के लिए, हमेशा ध्यान रखिए उसमें मॉइस्चराइजर होना चाहिए। मॉइस्चराइजर बेस्ड cleansers बहुत इंपॉर्टेंट है आपको यूज़ करना। उसमें फैटी एसिड भी काफ़ी होता है। तो ये मैं प्रोडक्ट इसलिए बता रहा हूँ कि जब भी आप प्रोडक्ट खरीदें, अब मैं तो हर प्रोडक्ट के बारे में आपको कह नहीं सकता, तो आप प्रोडक्ट के पीछे देखें कि ये प्रोडक्ट के जो नाम है ये उसमें लिखे हैं या नहीं लिखे हैं, तो आपको पता लग जाएगा भाई इसमें तो फैटी एसिड्स हैं, इसका मतलब ये ड्राई स्किन के लिए बना है। तो उसमें क्या क्या है, पेट्रोलेटम है, लैनोलिन है, मिनरल ऑयल है, कोको बटर है, ग्लिसरीन है, शिया बटर है, सेरामाइड्स हैं। ये फैटी एसिड्स हैं जो काफ़ी क्लेंजर्स में आजकल डाले जाते हैं ताकि ड्राई स्किन वालों को भी क्लेंजर्स मिल पाए। नहीं तो लोग क्या कहते हैं, ड्राई स्किन वालों को ज़्यादा फेस नहीं धोना चाहिए क्योंकि उनकी स्किन और ड्राई हो जाती है, क्योंकि वो गलत क्लेंजर्स इस्तेमाल कर रहे हैं। जोजोबा ऑयल है, एलोवेरा है, कोकोनट ऑयल, ये सब सोयाबीन ऑयल, ओलिव ऑयल, इन सब के भी क्लेंजर्स आजकल हैं। तो ये कंपोनेंट्स आपने देखना है ताकि आप राइट चॉइस कर पाओ cleansers for dry skin. Cleansers oily skin के बारे में क्या देखना है आपने, पहली बात तो आजकल नॉन फोमिंग क्लेंजर्स आ गए, झाग नहीं आता। हमें लगता है झाग आना इंपॉर्टेंट है, झाग आना इंपॉर्टेंट नहीं है। सो, काफ़ी क्लेंजर्स हैं जिसमें झाग नहीं आते, तो वो आप परचेज कर सकते हो। या अगर फोमिंग भी है तो जेंटल फोमिंग इंपॉर्टेंट है, जेंटल फोमिंग हो, हार्श फोमिंग ना हो, थोड़ा सा अपने गोल गोल घुमाना है, बहुत ज़्यादा रिगरसली रगड़ा रगड़ना भी नहीं है, नहीं तो स्किन डैमेज होती है।
सैलिसिलिक एसिड के भी क्लेंजर्स अवेलेबल हैं ऑयली स्किन वालों के लिए जिनको पिंपल ज़्यादा हैं। तो ये क्या करते हैं, आपके पोर्स खोल देते हैं, आपके जो ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, इसको वो हटा पाते हैं, ऊपर की जो डेड स्किन है उसको निकाल भी पाते हैं। तो सैलिसिलिक एसिड क्लेंजर ले सकते हैं। और आजकल aloe vera and tea tree oil के भी क्लेंजर्स ऑयली स्किन के मिलने लग गए हैं, तो ये भी आप खरीद सकते हो। आजकल ना ये क्लेंजर्स भी बहुत इंपॉर्टेंटली हम देख रहे हैं, ग्लाइकोलिक एसिड, लैक्टिक एसिड के क्लेंजर्स, इनको हम कहते हैं A H A, alpha hydroxy acids. ये जो A H A based cleansers हैं ये भी अच्छे पावरफुल क्लेंजर्स हैं। ग्लाइकोलिक एसिड ऊपर की डेड स्किन हट जाती है, लैक्टिक एसिड से भी ऊपर की स्किन हटती है, ग्लो आता है, पिगमेंटेशन कम हो जाती है। तो जैसे पिंपल में काफ़ी बार रंग भी आपका डार्क हो जाता है पिंपल के बाद, तो वो भी इंपॉर्टेंट है। तो ये सब क्लेंजर्स हैं ऑयली स्किन के लिए, हम इसको परचेज कर सकते हैं, ये ओवर द काउंटर अवेलेबल है मार्केट में। पर कभी भी बहुत ज़्यादा आपने फेस cleansers भी इस्तेमाल नहीं करने, दो बार दिन में हम ओके मानते हैं। सेंसिटिव स्किन के लिए ध्यान रखें, कभी भी फ्रेगरेंस वाले नहीं होने चाहिए या अल्कोहल बेस्ड नहीं होने चाहिए। जैसे काफ़ी लोग धूप में जाते हैं, उनकी स्किन लाल हो जाती है, जिसको रोजेशिया कहते हैं, उनकी स्किन बड़ी सेंसिटिव होती है। तो इनको तो हम कहते हैं कि बिल्कुल जेंटल क्लेंजर इस्तेमाल करना है जिसका पीएच न्यूट्रल हो, मतलब स्किन से मैच करे। जैसे एसिडिक पीएच जो होता है वो स्किन से मैच करता है, वो तो अच्छा मानते हैं। तो साढ़े चार से साढ़े पाँच जैसे सिंडेट बार्स हैं वो यूज़ करे जा सकते हैं। नॉन फोमिंग क्लेंजर्स भी आते हैं, सेटाफिल जैसे है, तो ये सेंसिटिव स्किन के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी लोग सेंसिटिव स्किन से ग्रस्त होते हैं, तो उसमें ये क्लेंजर्स अच्छे से इस्तेमाल होते हैं। इसमें भी मॉइस्चराइजर प्रॉपर्टी अगर हो तो और बेटर होता है, क्योंकि वही फैटी एसिड्स, मॉइस्चराइजर्स की नीड उनमें काफ़ी पड़ती है, तो सेंसिटिव स्किन में भी हम उसको बेटर मानते हैं। एक मिसेलर वाटर अवेलेबल है जो सेंसिटिव स्किन क्लीन करने के लिए हम अच्छा मानते हैं, ये भी अवेलेबल है मार्केट में, ऑनलाइन भी अवेलेबल है। इससे भी हम फेस वॉश, थर्मल वाटर्स हैं, इससे भी हम फेस वॉश कर सकते हैं। तो आज हमने देखा कि फेस cleansers कितने टाइप के होते हैं, अलग-अलग टाइप के होते हैं, उनमें क्या रिक्वायरमेंट है और क्या-क्या हम इसके बारे में कर सकते हैं। तो इसके साथ ये वीडियो हम समाप्त करते हैं। नमस्ते।